आज हम आपको मैतली जाण गुप्ट जी के बारे में बताएंगे मैतली जाण गुप्ट जी का जन्म चीरगाव जहासी में समवत 1943 अर्थाद सन्न 1886 में हुआ था इनके पिता सेट रामचर्ण कावल प्रेमी एम भक्ती प्रेमी थे हल सुरूप इनकी स्कूली सिक्षा घरेलू रही हिंदी, बांगला, मराथी, संस्कृत आदी भासाओं का इने संपूर्ण ग्यान था इनकी प्रारंबिक रचनाएं कलकत्ता के जातिय पत्र में प्रकाशित हुई आचारी महावीर प्रशा दिवेदी जी के संपर्क में आने से अर्था सरसोती पत्रिका में इनकी रचनाएं छपने लगी और हिंदी संसार में उनका स्वागत हुआ मेतली सर्ण गुप जी की रचनाएं इस प्रकार से हैं मेतली सर्ण गुप जी ने भारतिय संस्कृति का गोरगवान किया है ये रामभक्त कवी भी थे गुप जी ने प्रबंद एव मुक्तक दोनु तरह के कावे रचनाएं इनकी रचनाओं में सत्याग्रय, अहिंसा, आदाश्वाद, मर्यादावाद, विसु प्रेम, यथार्थवाद, मनुष्टवाद, प्रगतिवाद के कावेत्व का संगम है। गुप जी ने खाड़ी बोली की भासा को परिश्कृत और परिमार्जित किया है। मात्रभूमी कविता में उन्होंने प्रित्री रूपी माता के गुणों को समझाते हुए, उसके प्राकरतिक सोंद्रे में मानव जीवन ये विकास और मुक्ति को अभियत किया है। मनुष्यता कविता में कवी ने आपसी प्रेम, सहनुभूती, कहरुणा, परोपार, उदारता, बंधूता, एकता और मानवता अधी गुणों को मनुष्य जीवन के लिए आवसक बताते वे अपना भाव प्रकट किया है। वर्दमान युग में इनी गुणों की मानव जीवन में प्रासंगिता है।